Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लोगों के दिमाग में आज की थोड़ा रिकवरी जो हुई उसके बाद यही चल रहा होगा कि क्या मार्केट फिर गिरेगा, क्या Share Market फिर गिरेगा। और उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स Short Trading वालों के लिए यहाँ पे लेके आऊं, उम्मीद करूंगा आपको अच्छे लगेंगे। और आज की थोड़ा सा मार्केट की समरी देखते हैं क्या कुछ हुआ। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। आपने देखा होगा आज मार्केट में सुबह सुबह एकदम थोड़ा सा डाउन जरूर गया, उसके बाद जो रिकवरी हुई उसका सबसे बड़ा कारण था Nifty का IT index, उसके बाद फार्मा इंडेक्स, ये दो एरिया और फिर थोड़ा सा, लेकिन मैं कहूंगा जो मेजर योगदान रहा वो रहा IT sector के स्टॉक्स का। IT sector के स्टॉक्स को अगर आप देखो तो जैसे एचसीएल टेक्नोलॉजीज, इन्फोसिस, ये अपने आप में बड़े बड़े नाम है। इवन टीसीएस के एक से दो परसेंट का जंप भी मार्केट को हिला, मार्केट कैपिटलाइजेशन 10 लाख करोड़ से ऊपर का अकेले टीसीएस का है, तो इसमें एक दो परसेंट की अप या डाउन भी इंडेक्स को पूरा हिला देता है। और साथ के साथ एम्फेसिस, विप्रो, नौकरी dot com, Infosys, Tech Mahindra, LTI, ये देखिए अब आप सारे आप देखोगे तो सब ऑल टाइम हाई के आसपास ही अपना ट्रेड कर रहे हैं। आपको गया तो बहुत ही बढ़िया, सब ऑल टाइम हाई के आसपास है। देखिए अब सिचुएशन ये है कि Nifty IT index ने इतनी पॉजिटिविटी दिखाई, उसके बावजूद आज मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट दिखाने जा रहा हूं, जरा समझने की बात है। और सीधे आपको लेके चलूंगा Nifty, Nifty Bank और Nifty 50 के ऊपर लेके चलूंगा। सबसे पहले मैं Nifty 50 से स्टार्ट करता हूं। देखिए जब भी मार्केट में काफी तेजी बन जाती है तो याद रखें इस बात को, जब भी मार्केट अपनी मूविंग एवरेजेस 20 50 से काफी दूर निकल जाता है तो उसके बाद उसमें एक रिस्क लेवल आपको हमेशा दिखता होगा। ये वीकली चार्ट है Nifty 50 का। उसके बाद उसमें इन्वेस्टमेंट करने में जो रिस्क है ना वो बहुत ज्यादा है, अनसर्टेनिटी। ये पॉइंट्स पुराने वाले में आपको इसीलिए हाईलाइट करके दिखा रहा हूं। देखिए हमेशा अक्सर ऐसा होता है, और क्योंकि इस लेवल पे इन्वेस्टमेंट करना मतलब कि काफी जोखिम भरा है। इसका ये मतलब नहीं यहाँ से आपको रिटर्न नहीं मिल सकता, रिटर्न मिल सकता है, इससे भी ऊपर भाग सकता है, बट आपके लिए सबसे रिस्की ये एरिया हो जाता है। और सबसे सेफ इन्वेस्टमेंट का मौका होता है जब प्राइसेस आपके इन रेंजेस में होते हैं, 20 50 के आसपास पे होते हैं, ये सबसे बढ़िया मौके होते हैं एंटर करने के। और जैसे करेक्शन रिजॉल्व हो रहा हो इन एरियाज में, वो सबसे बेहतरीन मौके आपके लिए होते हैं। ऐसा नहीं कि गिरते हुए आपको इन लेवल्स पे खरीदना है। ये लेवल जो होते हैं यहाँ पे करेक्शन रिजोल्यूशन, वो सब जैसे बुलिश क्रॉस आपका बना, उसके बाद की जो करेक्शन है उसका रिजोल्यूशन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगली करेक्शन है वो ट्वेंटी के नियर तक आई, उसका रिजोल्यूशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बट अब देखिए कितनी दूरी यहां से 12,327 के लेवल पे आप, 12,300 के लेवल पे ट्वेंटी एम ए की लाइन है, फिफ्टी की लाइन 11,550 के आसपास है और 200 एस एम ए की लाइन ये तो काफी नीचे है, लेकिन मेजरली प्राइस 2050 के इर्द गिर्द ही घूमता है। तो इसीलिए आप देखिए कि यहाँ पे टेंडेंसी होती है प्राइस की इसके पास आने की। अभी Nifty फिफ्टी को आप देखोगे तो काफी ऊपर निकल चुका था, ये करेक्शन अभी नीचे है और जो कि मेजर जो इंपैक्ट है वो कल यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट की करेक्शन का है। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको कल भी वीडियो में बताया था और रेगुलर वीडियो में बता दूं, कभी भी कोई बड़ा फॉल आए ना उसका नेक्स्ट डे बहुत सारे लोग यहाँ पे मैं कहूंगा मार्केट में पैसा गंवाते हैं और जो लोग थोड़ा सा मैं पेशेंस वाले होते हैं वो इस दिन को आराम से एंजॉय करते हैं, रेस्ट करते हैं और कुछ अगर अच्छी सी कोई सेटअप मिल जाए तो उसके ऊपर काम करते हैं, अदरवाइज यहाँ पे रेस्ट करते हैं। ना केवल आप ऊपर जाना ना केवल डाउन जाना, वो आराम से तसल्ली करते हैं ऐसे दिन में। ऐसे दिन जो होते हैं, अब इसको कुछ इस तरीके से मानिए, ये ये दिन होता है आपकी बड़ी इंपल्स बनी, ये करेक्शन बना। हाँ, अगर आपको प्ले करना है इस छोटी सी करेक्शन को तो आप इसको, क्योंकि इसमें अभी कुछ पता नहीं कि आपको ये करेक्शन ही है, जब ये डाउन साइड आएगा तब आपको लगेगा कि हाँ भाई ये करेक्शन है, अब अगली इंपल्स स्टार्ट होगी, क्या पता ये अपसाइड मूव हो जाए तो, तो ये इसका कुछ पता अभी होता नहीं है। तो इसलिए इस दिन को लोग जो है छोटे छोटे तरीके से, एक मैं कहूंगा एक मिनट पांच मिनट इस तरीके से बहुत छोटी छोटी ट्रेडिंग करते हैं, बहुत जल्दी निकलने की कोशिश करते हैं, काफी, क्योंकि काफी अनसर्टेनिटी, काफी वॉलेटिलिटी यहाँ पे होती है। अब कल की डेट की बात करते हैं। कल की डेट की एक्सपेक्टेशन जो है वो आपको सारी पिक्चर जो है वो मार्केट खुद ही बताती है, आपको कुछ यहाँ पे गैस नहीं करना होता है, सारी पिक्चर मार्केट खुद बताती है। अगर कल की डेट में ये सिचुएशन इस तरीके से बनती है और ये पॉइंट अगर ब्रेक होता है तो फिर आपको चांसेस मिलेंगे, ये लो पॉइंट ब्रेक होंगे तो फिर आपको शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी वाले हमेशा इस चीज को ध्यान दें, हमेशा इस चीज को ध्यान दें। जब आपको अपॉर्चुनिटी, जैसे आज की डेट में अगर कोई सुबह सुबह शॉर्ट करने लग गया होगा तो हाँ छोटे मोटे वो पांच मिनट और एक मिनट वाले बिल्कुल स्कैल्पिंग उसने की होगी और उसमें फंस गया होगा, भाई कल भी गिरी है आज भी मार्केट गिरी है, इस तरीके से सोच बना के फंसा होगा तो आप देखिए मार्केट ने किस तरीके के रिएक्शन दिया। अब ये Nifty फिफ्टी का चार्ट है। Nifty फिफ्टी की अगर मैं अभी बुलिश, ये बियरिश क्रॉस की फॉर्मेशन हुई है। मैंने एक बार आपको हमेशा कह, कहा है कि चाहे बुलिश क्रॉस हो या बियरिश क्रॉस, जब स्टॉक्स ऊपर को जा रहे होते हैं तो हम क्या देखते हैं, बुलिश क्रॉस, लेकिन बियरिश क्रॉस ये आवरली का चार्ट है। आप खुद सोचिए, हमेशा बियरिश क्रॉस के बाद क्या चाहिए हमको, करेक्शन, यानी कि यहाँ पे ये पूरा का पूरा इंपल्स है और हमको क्या चाहिए, करेक्शन। अब देखिए करेक्शन इन प्रोग्रेस है। अब ये करेक्शन का रेजोल्यूशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, यानी कि अगर हम डाउन साइड का सोच रहे हैं तो यहाँ पे हमें एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए, ज्वाइंट की फॉर्मेशन होनी चाहिए, तभी हमारे पास स्टॉप लॉस होगा और तभी हम इसमें एंटर करने की कोशिश करेंगे शॉर्ट साइड के लिए। ये इंपॉर्टेंट पार्ट। और दूसरी चीज अगर मैं यहाँ पे देखूं छोटे टाइम फ्रेम मुझे क्या कहते हैं देखिए, और तब तक मैं एंट्री कैसे करूं, अगर मुझे इंट्राडे भी ट्रेड करना है तो अभी पांच मिनट मेरा बुलिश जोन में बैठा हुआ है और देखिए बिल्कुल बुलिश क्रॉस करके बैठा हुआ है और ऊपर 200 की लाइन जरूर है जो कि एक झटका दे सकती है। और अगर मैं 15 मिनट को देखूं तो 15 मिनट मेरा देखिए सिक्सटी के नियर आपका एक रेजिस्टेंस ले रहा है यहाँ पे देखिए, यानी कि कल की डेट अगर देखी जाए तो आप कहोगे यार हाँ आपका अभी पांच मिनट ऊपर बैठा हुआ वो नीचे आएगा तो फिर तब तक अगर वो नीचे आएगा तो आपकी सिचुएशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी शॉर्ट के लिए सोचने के लिए। लेकिन जब तक इन लेवल्स को नीचे ना तोड़े, वो पूरा का पूरा कल की डेट को नीचे ना तोड़े, यानी कि ये लेवल जो है वो नीचे ना टूटे, तब तक आपको बहुत ही छोटी छोटी अपॉर्चुनिटी एक मिनट पांच मिनट वाली मिलेंगी। लेकिन अगर इसको ब्रेक कर दे उसके बाद फिर आपकी अपॉर्चुनिटी और खुल जाएंगी। और साथ के साथ जैसे मैंने आपको कहा है कि ट्वेंटी फिफ्टी ईएमए बहुत बढ़िया सपोर्ट होता है और अभी सपोर्ट हमारे ट्वेंटी ईएमए के आसपास डेली पे ये सपोर्ट ले रहा है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो हमारे पास कहां पे आएगा ये फिफ्टी का सपोर्ट, यानी कि बारह हजार सात सौ, बारह हजार छह सौ की लाइन में। और अगर मैं लेके आऊं यहाँ पे, अगर वीकली की कोशिश करें तो Nifty का चार्ट हमारे पास बारह हजार चार सौ पांच सौ के लेवल के आसपास ट्वेंटी ईएमए का सपोर्ट है। तो इस तरीके से सिचुएशन आपको देखनी है। और शॉर्ट साइड वाले मतलब मार्केट में एकदम आपको पैनिक नहीं होना। अगर आप इवन आज पांच मिनट के चार्ट को भी आप देखोगे कि कैसी सिचुएशन बनी थी, ये देखिए कैसी सिचुएशन बनी थी, हायर हाई प्राइस में आपको देखने को मिल रहा होगा, लेकिन आरएसआई क्लियरली दिखा रहा भाई बियरिश सिग्नल। बट मार्केट अभी एक दो दिन कल की कल परसों अगर हॉल्ट रहे, कल परसों अगर और छोटी छोटी अगर लास्ट टाइम पे भी मैं देखूं तो हमारी एक्सपेक्टेशन यहाँ पे इसी तरीके की एक्सपेक्टेशन थी जब ये कैंडल बनी थी, बट एक बार भी हमारा लो ब्रीच नहीं हुआ था। यानी कि ये है पच्चीस नवंबर के बाद की जो छोटी कैंडल बनी थी, हॉल्ट दो दिन कैंडल बनी थी, लेकिन एक बार प्रीवियस डे का लो ब्रीच हुआ नहीं तो डाउन साइड का हमारा मोमेंटम बना ही नहीं, तो हमें ऐसी कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी डाउन साइड पे नहीं मिली। तो इस तरीके की सिचुएशन इंपॉर्टेंट होती है कि कितने दिन वो हॉल्ट रहता है, लेकिन हॉल्ट के भी लो ब्रीच होना जरूरी है ताकि आपको प्रॉपर सेटअप मिल जाए। ये शॉर्ट साइड के लिए मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट इसीलिए आपको यहाँ पे बता रहा था। अब बात आती है जो पोजिशनल ट्रेडर हैं, वीकली मंथली वाले, बड़े बड़े टाइम फ्रेम वाले, तो उनको ऐसी करेक्शंस का कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो सोच के चले हैं कि भैया हमारी यहाँ पे इंपल्स बनी है तो अगली करेक्शन बनेगी, करेक्शन जैसी रिजॉल्व होगी तो हम फिर से अपनी पोजीशन का साइज बढ़ा देंगे। या फिर वो लोग जो स्विंग ट्रेडर है उन्होंने अगर यहाँ से खरीदारी की हो स्विंग पे, उन्होंने जैसे ही स्विंग का डाउन साइड मिला उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर दी होगी। तो इस तरीके से बेसिक्स को समझो। और Nifty Bank के ऊपर मैं आपको लेके चलता हूँ। देखिए Nifty Bank को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप जरा देखिए किस तरीके से कल की कैंडल बनी थी और आज की कैंडल बिल्कुल हॉल्ट कैंडल उसी तरीके की सिचुएशन बनी थी। हाँ, आज की डेट में एक छोटा सा मैं कहूंगा एक शॉर्ट का अपॉर्चुनिटी जरूर यहाँ पे बना था सुबह सुबह के टाइम फ्रेम पे, लेकिन उसके बाद फिर से देखिए चीजें वहीं बेस बनाया, अप डाउन ऐसी सिचुएशन आपको देखने को मिली और वापस ये भी बुलिश क्रॉस फॉर्म करके बैठ गया है। अब बुलिश क्रॉस फॉर्म करके बैठ गया तो इसको भी अगर डाउन साइड को आपको ट्रेड करना है तो आपको यहाँ पे फिर से या वापस ही देखिए, अभी लोअर हाई आप प्राइस में भी देख रहे हो, लोअर हाई आरएसआई में भी देख रहे हो, तो ये आपको यानी कि ये वापसी आना जरूरी है। जैसे ही ये वापस आएगा फिर आपको अपॉर्चुनिटी ये देगा। तो इस तरीके से। और अभी देखिए वीकली चार्ट्स पे अगर आप देखो Bank Nifty का, तो हमें जो एक्सपेक्टेशन करेक्शन की थी वो एक्सपेक्टेशन स्टार्ट हो चुकी है। और मेरी एक्सपेक्टेशन अगर मैं यहाँ पे कहूँ, देखिए छब्बीस ट्वेंटी सेवन से लेकर 25,000 के रेंज में यहाँ पे सपोर्ट इसको जरूर मिलना चाहिए अगर करेक्शन इन प्रोग्रेस रहती है। और सिचुएशन मार्केट जैसा जैसा आपको रिएक्शन देती रहेगी आपको उसी के ऊपर एक्शन लेना है। अपनी तरफ से कोई एडवेंचरस टास्क यहाँ पे नहीं करने हैं। जैसे जैसे आपको रिएक्शन देगी वैसे वैसे आप एक्शन लेना और हमेशा मार्केट के साथ साथ चलिए, मार्केट के अगेंस्ट मत चलिए, मार्केट के साथ साथ चलिए। आपको बहुत जब भी देखिए मार्केट जब नीचे गिर रही थी उसके बाद जब वापस जब गिर रही थी तो नीचे जाओ, भाई जब मार्केट वापस ही दिखा रही है तो उसके अगेंस्ट नहीं जाना कभी भी मार्केट के अंदर। अगर मार्केट के अगेंस्ट जाओगे तो बहुत ही खतरनाक, बहुत ही डेंजरस सिचुएशन हो जाती है। और हमेशा अपने रिस्क को मैनेज करके चले और मैनेज करना, रिस्क को मैनेज करना मतलब अपने मार्केट में जो ये अनसर्टेनिटी आती है ना उनको पहले ही एंट्री से पहले प्लान करके आपको चलना होता है ताकि आप फ्यूचर में आपको कभी भी ऐसे बड़े लॉसेस ना हो। चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.